नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आप सभी का NCERT के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं आपकी मेज़बान सिमरन सिंह और आप सभी दर्शक, आप सभी तलबा हमारे साथ जुड़े हैं ई विद्या के चैनल नंबर 9 के ज़रिए। इसके अलावा आप हमारा यह कार्यक्रम देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल यानी NCERT official के माध्यम से। और अगले आधे घंटे के लिए हम लेकर आए हैं उर्दू का यह सत्र नौवीं जमात के तलबा के लिए। और आपको बता देते हैं कि आज हम एक drama पढ़ने वाले हैं, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत मालूमाती होने वाला है ये सत्र आप सभी के लिए। और आज के हमारे सत्र का उन्वान रहेगा खुदा हाफिज़। तो आपने बहुत बार ये शब्द सुने भी होंगे, शायद आप इनके मानी भी जानते होंगे। हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइए कि क्या आपने इस सबक को पहले पढ़ा हुआ है, और यदि खुदा हाफिज़ इस लफ्ज़ का आप इस्तेमाल करते हैं रोज़मर्रा के जीवन में तो इसके क्या मानी हैं, उसके बारे में भी हमें बताइए। इसके अलावा आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आप सभी की स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है 8800440559, और आप हमारे साथ संपर्क साध सकते हैं हमारी ईमेल आईडी के ज़रिए। एक बार पुनः हमारी ईमेल आईडी आपकी स्क्रीन पर है dth.class9@ciet.nic.in। और आज इसी विषय पर और जानकारी साझा करने के लिए हमारे साथ एक मेहमान भी जुड़े हैं, तो चलिए उनसे आपका तारुफ कराते हैं। हमारे साथ प्रोफेसर मोहम्मद मौजमुद्दीन सर मौजूद हैं। आदाब सर, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है।
आदाब, आपको भी आदाब, बच्चों आपको भी आदाब, आपका भी इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में।
सर, भाषा शिक्षा विभाग यानी department of education in languages NCERT New Delhi से हैं। और दर्शकों चलिए आपके साथ मिलकर हम इस सत्र का आगाज़ करते हैं, सीधा सर की ओर रुख करते हैं और जानते हैं कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। आपने आज के सबक का उन्वान बता दिया है कि एक drama है, उसका उन्वान है खुदा हाफिज़। और जैसा कि हमें मालूम है कि हम खुदा हाफिज़ अपनी रोज़ की ज़िंदगी में कहीं नहीं कहीं कहीं ना कहीं कभी ना कभी ज़रूर इस्तेमाल करते हैं।
जी।
यह खुदा हाफिज़ ऐसे मौके पर बोला जाता है जब दो लोग मुलाकात करते हैं, या या दो या दो से ज़्यादा लोग जब एक दूसरे से मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, जो कुछ भी गुफ्तगू करते हैं, बात करते हैं, उसके बाद फिर एक वक्त आता है कि उनसे अलग अलग होने का, अलहदा होने का। तो जब हम अलहदा होते हैं तब उस वक्त हम कहते हैं खुदा हाफिज़। यानी खुदा हाफिज़ का मतलब ये है कि हमने आपको अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दिया, जो भी समझिए। या अंग्रेज़ी में इसके लिए एक बहुत मशहूर लफ्ज़ है गुड बाई। तो खुदा हाफिज़ ज़ाहिर बात है कि एक रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम इस्तेमाल भी करते हैं। और आज इसका जो उन्वान है इस ड्रामे का, खुदा हाफिज़ क्यों रखा गया है, अगर इस ड्रामे को हो सकता है कि बहुत सारे लोगों ने सुना भी हो, पढ़ा भी हो या कहीं देखा भी हो इसको, तो ज़रूर कहीं ना कहीं आपकी याददाश्त उससे वाबस्ता हो जाएगी। Drama बहुत दिलचस्प है, बहुत अच्छे अंदाज़ में लिखा गया है। और इसके लिखने वाले कि सबसे पहले हम उनके बारे में थोड़ी सी मालूमात हासिल करते हैं कि इनके लिखने वाले शौकत थानवी हैं।
बिल्कुल।
इनका असल नाम मोहम्मद उमर था और कलमी नाम इनका या पेन नेम का लिए शौकत थानवी के नाम से लिख लिखते थे ये। इनकी पैदाइश 1904 या 1905 में थाना भवन ज़िला मुजफ्फरनगर यूपी में हुई थी। और इन्होंने जो भी कुछ भी तालीम वगैरह इनकी जो भी हुई हो, लेकिन जब इन्होंने लिखने के मैदान में क़दम रखा, तसनीफ़ व तालीफ़ का सिलसिला शुरू किया, तो इन्होंने नसर और नज़्म यानी प्रोज़ और पोइट्री दोनों में लिखा है। इन्होंने शायरी भी की, इसके अलावा उन्होंने प्रोज़ में बहुत कुछ लिखा। इनके यहाँ किसी एक मौज़ू पर इनका अंदाज़ नहीं है, बल्कि मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे में इन्होंने बहुत कुछ लिखा है, बहुत कुछ तहरीर किया है। यानी कहने का मतलब कि मौज़ूआत की रंगारंगी इनके यहाँ बहुत है, अलग अलग मौज़ू पर इन्होंने काम किया, लिखा है। इनका असल अंदाज़ जो है मज़ाहिया है, यानी तहरीर अपनी तहरीरों में और नावलों के अलावा इन्होंने रेडियो और ड्रामे भी लिखे, मज़ाहिया तहरीरें भी लिखी, नावल भी लिखे, ड्रामे भी लिखे। ये बुनियादी तौर पर मज़ाह निगार है। मज़ाह निगार उसको कहते हैं जो ह्यूमर होता है वो पैदा करना अपनी तहरीर में, यानी हम उनको ह्यूमरिस्ट कह सकते हैं। तो हम इन्होंने मज़ाहिया खाके भी लिखे, इंशाइये भी लिखे और इनकी तहरीर में बड़ी बेसाख्तगी और बेतकल्लुफ़ी है। इनकी यानी कोई उसमें बनावट का अंदाज़ नहीं है, ऐसा नहीं कि बहुत सोच समझ के लिख रहे हैं, बहुत बनावट के अंदाज़ में लिख रहे हो, बल्कि बहुत सादगी भी है, बेतकल्लुफ़ी भी है और उन्होंने <clears throat> इंशाइये भी लिखे। तो इनके बहुत सारी चीज़ें, इनका अंदाज़ ऐसा है कि उसमें ह्यूमर को इस्तेमाल करते हैं, ह्यूमर के साथ साथ कहीं ना कहीं एक तंज़ होता है जिसको हम सटायर कहते हैं, यानी ह्यूमर और सटायर। इसकी ज़रूरत उस वक्त पड़ती है किसी मुसन्निफ़ को कि जब वह समाज में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम बराह रास्त उनके बारे में नहीं कह सकते कि ये अच्छा नहीं है।
जी।
तो एक अच्छे कलमकार का जो है, अच्छा मुसन्निफ़ जो है, अच्छा राइटर ये करता है कि वो सिर्फ फीलिंग को बेदार करता है आपकी आपकी फीलिंग कैसी है, क्या सोचते हैं, किस तरह ये बताया जाए कि समाज में जो कुछ हो रहा है वो अच्छा नहीं हो रहा है, बल्कि इन इन चीज़ों में इस्लाह की ज़रूरत है।
हम्म।
तो ये जो है बहुत जो बड़ा राइटर है वो यही करता है कि वो कभी नहीं कहता कि ये चीज़ बुरी है, ये चीज़ बुरी है, नहीं होना चाहिए, बल्कि वो कुछ इस तरह से पेश करता है कि पढ़ने वाले को, देखने वाले को ख़ुद ब खुद अंदाज़ा हो जाता है, उसकी एक उसकी एक समझ खुद बन जाती है कि हाँ ये चीज़ जो पेश की गई है अच्छी की गई है और अच्छे अंदाज़ में पेश की गई है।
महसूस हो जाता है। हम्म।
इनकी देखिए बहुत सारी किताबें हैं, इनकी किताबें तो एक तो स्वदेशी रेल बहुत मशहूर किताब है इनकी। स्वदेशी रेल, स्वदेशी मानी अपने देश की रेल, उस वक्त जो है ज़ाहिर बात है कि अठारह सौ तिरपन में चली, कब चली, तो अपनी रेल का क्या मकसद उसमें इस तरह की मज़ाहिया तहरीरें हैं। इसके अलावा देखिए इनको चार किताबें और जो है सिर्फ तबस्सुम के नाम पर रखा, मौज तबस्सुम, तूफ़ान तबस्सुम, बहर तबस्सुम, सैलाब तबस्सुम। बहर कहते हैं समंदर को, सैलाब तो जानते ही आप जो है, और मौज को भी जानती, तूफ़ान को भी जानती।
जी।
इन सब के साथ लब के तबस्सुम का लफ्ज़ जोड़ना, यानी उनको वो क्या कहते हैं प्री सफिक्स इस्तेमाल करना, प्रीफिक्स नहीं बल्कि सफिक्स इस्तेमाल करना, कहीं ना कहीं इनके अपने मिजाज की भी नुमाइंदगी करती है कि इनके मिजाज में कहीं ना कहीं हंसना हंसाना शामिल है।
हम्म।
तबस्सुम कहते हैं मुस्कुराहट को।
मुस्कुराना और मुस्कुराना और हंसने में फ़र्क है। हंसना यह है कि जब हम हंसते हैं तो कम से कम कहीं ना कहीं हमारे दांत ज़ाहिर हो जाते हैं, निकल आते हैं।
जी।
लेकिन जब मुस्कुराते हैं तो हमारे दांत नहीं ज़ाहिर होते, बल्कि तबस्सुम एक हल्का से जो है होंठ पर मुस्कुराहट आ जाती है, खुल जाते हैं।
केवल एक एक्सप्रेशन है।
हाँ, एक्सप्रेशन होता है जो है। तो कहीं ना कहीं इन किताबों के नामों से हमें अंदाज़ा होता है कि शायर का जो अंदाज़ या मुसन्निफ़ का अंदाज़ वो कहीं ना कहीं एक मिज़ाह पैदा करना है। तो इसी तरह उनकी दूसरी किताबों के नाम जोड़ तोड़। अब ज़ाहिर बात है जोड़ तोड़ हम ज़िंदगी में लोग रोज़ सुनते हैं, करते भी हैं लोग जो है, लेकिन किताब का नाम कोई जोड़ तोड़ इस्तेमाल करना तो लगता है कहीं उसके जहन में कुछ ना कुछ एक ह्यूमर है उसके जहन में, जिसकी वजह से उसने यह नाम रखा है।
हम्म।
इसी तरह कार्टून है। एक और किताब का नाम बहुत दिलचस्प है, ससुराल। शादी कम को लग तो ससुराल ज़ाहिर बात है कि इसको बताने की ज़रूरत नहीं है। एक किताब उनकी है शीश महल, उन्होंने जो खाकी स्केचेस लोगों के लिखे हैं तो उसका कलेक्शन है ये, और उन्होंने उसका नाम शीश महल रख दिया। शीश महल शीशे का महल, जहाँ सारी चीज़ें अक्स नज़र आते तो बहुत सारे लोग हैं उनके सारे अक्स उसमें नज़र।
जी। यानी इन्होंने हमेशा ही जो शीर्षक है, जो उन्वान है, वो बहुत ही खास चुने हैं।
बहुत ख़ास चुने हैं, बहुत ख़ास चुने हैं। एक अच्छे राइटर की पहचान होती है किस तरह वो अपने क़ारीन को या अपने पढ़ने वालों को किस तरह अपनी तरफ वो खींचे, अट्रैक्ट करे, ये मसला होता है।
जी।
और उनका एक पोइटिक कलेक्शन गम गलत के नाम से, गम गलत, ये एक मुहावरा है कि गम गलत करना, आपने भी सुना होगा, बोला भी होगा, भाई मैं तो अपना गम गलत कर रहा हूँ, मैं अपना गम गलत करना चाहिए।
हम्म।
तो ज़ाहिर सी बात है कि मुहावरे में कहीं ना कहीं हमारे ऊपर जो मुसीबत आ रही है, जो कुछ आ रहा है, उसमें हमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, बल्कि गम तो वो आते रहते हैं। ज़िंदगी के दो पहलू हैं, दो रुख हैं, गम है और ख़ुशी है। तो गम कहीं ना कहीं किसी तरह हमें अपने को भूल जाना चाहिए। गम गलत करना मुहावरा है। और इनकी वफ़ात उन्नीस सौ तिरसठ में हुई, यानी उन्नीस सौ चार में पैदाइश, उन्नीस सौ तिरसठ में तकरीबन जो है उनसठ साल की ज़िंदगी है, लेकिन उनसठ साल की ज़िंदगी में इन्होंने बड़े काम किए हैं। अब आइए ड्रामे के फ़न पे थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं कि ड्रामा है क्या।
जी।
<clears throat> ड्रामा हम जानते हैं कि अक्सर हम कहते हैं कि भैया ड्रामा बंद कर दिया, ड्रामा आपका अच्छा नहीं लग रहा है हमें। ज़िंदगी में बच्चे कुछ करते हैं या कुछ करते हैं और भी लोग, तो एक आम बोलचाल में जो ड्रामा ये होता है कि जो कुछ आप कर रहे हैं वो मतलब उसमें कहीं ना कहीं फ़रेब का उंसूर है, धोखा है, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, आपकी हरकतें हमें अच्छी नहीं।
जी। हम्म।
लेकिन यहाँ ड्रामे का मतलब ये है कि नक्काली को फ़न, किसी शख्स की नक्काली को नकल करने को उसको हुनरमंदी के साथ फ़न पेश करना, फ़न के साथ पेश करना का नाम ड्रामा है। और ड्रामा एक यूनानी लफ्ज़ है जो है वो एक ड्रामा यूनानी लफ्ज़ है, इसके माने है किसी चीज़ को करके दिखाना।
हम्म।
तो हम तो ज़िंदगी में रोज़ कुछ ना कुछ करते हैं, जब से पैदा होते हैं और आखिर वक्त तक कुछ ना कुछ हमारी ज़िंदगी, तो ये जो देखें अरस्तु के ज़बान में देखें तो ड्रामा तो हम करते ही रहते हैं रोज़, लेकिन बाकायदा जब हम मतलब लिटरेरी के उसमें माहौल बात करते हैं, सिन्फ़ की हैसियत से बात करते हैं, ड्रामा एक ख़ास मानों में फिर इस्तेमाल होता है। शेक्सपियर की एक किताब है सेवन स्टेजेस ऑफ लाइफ। तो ज़ाहिर बात है कि वहाँ अलग अलग जो जिस तरह इंसान पैदा होता है और आखिर वक्त तक कहीं ना कहीं उसकी ज़िंदगी में सात तरीक़े से अपनी ज़िंदगी गुजारता है, तो उसको भी उन्होंने ड्रामे का नाम भी दिया है सेवन स्टेजेस ऑफ लाइफ। तो अरस्तू ने ड्रामे को ज़िंदगी की नक्काली करार दिया, यानी जो कुछ हम पेश कर रहे हैं वो असल नहीं है, बल्कि वो कहीं ना कहीं उसकी नकल पहले हो चुकी है।
हुँ।
और ड्रामे पर स्टेज मौजूद किरदार दूसरे लोगों के और उनके अमल की नक्काली करते हैं। जो भी किरदार होते हैं तो कहीं ना कहीं जो भी करेक्टर है वो अपने किसी न किसी करेक्टर की नकल कर रहे होते हैं जब स्टेज पर आते हैं।
जिसे हम मिमिक्री भी कहते हैं।
तो मिमिक्री भी कहते हैं या मिमोइस भी मिमोसिस भी कहते हैं।
हुँ।
और ड्रामे के ज़रिए ख़यालात को पेश करने का नाम, यानी एक्शन इसमें ज़रूरी है। एक्शन जब तक ना हो तब तक ड्रामा स्टेज नहीं हो सकता जो है।
बिल्कुल।
तो एक्शन बहुत ज़रूरी है। और किरदारों की ज़हनी और जज़्बाती कश्मकश, उनके जहन में जो कुछ चल रहा है, किरदार क्या सोच रहा है, दूसरा किरदार क्या कुछ सोच रहा है, उसका क्या उनका जज्बा काम कर रहा है, उसका जज्बा कौन सा काम, या दो किरदारों के बीच में जो ज़हनी कश्मकश है, जज्बाती कश्मकश है, उसको किस तरह वो जो पेश किया जा रहा है कि स्टेज पर किस तरह मुसन्निफ़ ने पेश किया है, वो बहुत ज़रूरी होता है। और ड्रामा और स्टेज का बराह रास्त ताल्लुक़ है, यानी अगर ड्रामा, वैसे तो आजकल ड्रामे की बहुत सारी किस्में भी हो गई हैं, रेडियो ड्रामा भी है, टीवी ड्रामा भी है, नुक्कड़ ड्रामा भी है, नुक्कड़ नाटक कहते हैं जिसको।
जी। जी। हुँ।
तो ज़ाहिर सी बात है कहीं ना कहीं नुक्कड़ नाटक तो बहुत मुख्तसर भी होता है और जहाँ चार पाँच लोग इकट्ठे हो गए किसी एक मौज़ू पर समाज के किसी अहम पहलू को लेकर जो उनको बुरा लग रहा हो, जिसको लगता है कि हमें पेश करना चाहिए, माहौल माहौलियात पे ले लिया, सफाई पे ले लिया, या और भी इंसान दोस्ती पे ले लिया, कौमी यकजहती के मौज़ू बना लिया, कुछ ना कुछ मौज़ू बना के नुक्कड़ नाटक हम पेश कर देते हैं, लोग उससे मुतमईन होते हैं।
बिल्कुल।
और पंद्रह
और सर हम सभी जानते हैं कि कई बार नाटकों के माध्यम से बहुत ही अहम यानी महत्वपूर्ण बातें जो हैं वो
बहुत सी बहुत सी अहम बातें हम कह देते हैं, बहुत सारे रिफार्म की सूरत पैदा हो जाती है, लोगों पे असर होता है, उस बात को मानते हैं जो है।
जी।
तो ड्रामा और स्टेज का बहुत बराह रास्त ताल्लुक़ है। तो कोई ज़रूरी नहीं कि हर ड्रामा पेश किया जाए, बल्कि नुक्कड़ नाटक के ज़रिए बहुत से ड्रामे टीवी पे हम देखते हैं और रेडियो पर तो हम सुनते हैं। रेडियो पर जो ड्रामे पे वो सिर्फ सुनने से से ताल्लुक़ रखते हैं, उस पर ज़ाहिर सी बात है कि सिर्फ आवाज़ आ रही है, ऑडियो है, वीडियो नहीं है वहाँ पर।
जी।
लेकिन टीवी पे जो ड्रामे होते हैं, बहुत सारे सारे सीरियल्स होते हैं, आप उनको देखिए तो वो सीरियल्स क्या हैं, अलग अलग ड्रामे ही उनको बहुत सारी उसमें किस्तों में इंस्टॉलमेंट में कर दिया गया है, तो वो आते रहते हैं।
हुँ।
अच्छा, आप ये थोड़ी सी हम बात करते हैं कि ड्रामे की दो किस्में होती हैं, एक अलमिया होता है, एक तरबिया होता है। तरबिया अलमिया कहते हैं ट्रेजिडी को, यानी वो ड्रामा जिसमें जिसका अंजाम अच्छा ना हो, अंजाम गम अंगेज़ हो, अलमनाक हो, दर्दनाक हो, कोई ऐसी सूरत देखें तो हम जो लगता है कि हाँ ये नहीं होना चाहिए लेकिन हो गया जो है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं किसी को तकलीफ़ देना है, बल्कि ड्रामे में जो सूरत हाल पैदा होती है, आप फिल्में देखते होंगे तो उसमें एक विलन होता है, एक हीरो होता है, तो आपको ये अंदाज़ा हो जाता है कि क्या अच्छा हो रहा है, क्या बुरा हो रहा है, और हमारी ज़हनी वाबस्तगी ख़ुद ब खुद हीरो की तरफ हो जाती है, विलन से हमें नफ़रत हो जाती है कि इसका मतलब वो सही नहीं कर रहा, उसका काम सही नहीं है।
जी। बिल्कुल। हुँ।
तो ये कहीं ना कहीं जो किसी एक ड्रामे को देखकर अगर हमारे अंदर ख़ुद के अंदर इसलाह की ज़रूरत पेश आए, इसलाह करने की ज़रूरत महसूस हम करें, तो वो चीज़ अरस्तू ने उसको कैथार्सिस का नाम दिया, यानी तज़किया नफ्स, हम अपने आप की इसलाह करें उसको।
जी।
तो एक मतलब तो ये होता है कि ट्रेजिडी को पेश करने का मतलब वहाँ किसी को नुकसान पहुँचाना नहीं है, तकलीफ़ देना नहीं है, ज़हनी अज़ियत में मुब्तला करना नहीं है, बल्कि उनका मकसद ये है कि लोगों की इसलाह हो जाए, उनके ज़हन को सुकून मिले। दूसरा ड्रामा होता है तरबिया यानी कॉमेडी। इसका मकसद होता है खुशी और मसर्रत पर ख़त्म होने वाले ड्रामे होते हैं। कोई ऐसी बात की जाए जिसमें लोग ह्यूमर हो, लोग उससे हंसे देखें तब मज़ेदार होता है, दिलचस्प हो, पुरलुत्फ़ हो, लोगों को हँसते हँसते बुरा हाल हो जाए कॉमेडी हो।
जो बहुत ही मज़ेदार होते हैं, जिनको देख के हमें हँसी आती है। हम्म।
लेकिन उसमें भी देखिए कहीं ना कहीं एक इसलाह का पहलू उसमें भी पोशीदा होता है, रिफार्म की हैसियत उसमें भी होती है। एक में रंज और हमदर्दी का जज्बा होता है और दूसरे में तमाशाइयों को तफरीह फ़राहम करने पर ज़ोर दिया जाता है। तो यह ड्रामे की किस्में तो और बहुत सी इस पर अब ड्रामे की बहुत सारी चीज़ें किन किन चीज़ों में की ड्रामे में ज़रूरत होती है, जिनको हम अज्ज़ाए तरकीबी कहते हैं या उनको न्यूट्रिएंट्स कहते हैं क्या, कि उसमें कौन कौन सी जुज़ियात हैं। तो ड्रामे में ज़िंदगी प्लाट होता है।
हम्म।
प्लाट का मतलब है कि ज़िंदगी और इंसानी फ़ितरत पर मुश्तमिल होता है। हम हमारी ज़िंदगी क्या है, किस तरह से जो मुसन्निफ़ है किस माहौल को पेश कर रहा है, उसमें क्या मौज़ू पेश करना चाहता है, उसके लिए उसमें किस्सा है, माजरा है, मंतकी तरतीब या वाक़यात को हम किस मंतिक से पेश कर रहे हैं, तरतीब से पेश कर रहे हैं। वहाँ अहमियत भी है, आगाज़ भी है, वस्त भी यानी दरमियान भी है और अंजाम भी है। अंजाम अच्छा होना चाहिए जो है। इसी तरह किरदार के माहौल है, नफ्सियात है, उनकी तबई कैफियत है, तसादुम है, कश्मकश है, वह आपस में किरदारों में किस तरह जो है तसादुम यानी टकराव पैदा होता है। जब स्टेज पे आते हैं तो ऐसा नहीं कि सारे किरदार एक ही तरह सोचते हैं, एक किरदार कुछ कहता है, दूसरा उसके मुखालिफ जाता है, तीसरा कुछ और कहता है।
हम्म।
कहीं ना कहीं कहने का मतलब ये कि एक सूरत पैदा हो जाती है जिससे धीरे धीरे एक जो है उसका उरूज होता है, बस दरमियान में आता है, दरमियान में आने के बाद फिर जो है कहीं ना कहीं प्लाट धीरे धीरे अपने अंजाम तक पहुँचने की कोशिश करता है। और ज़बान के देखिए मुकालमा जिसको डायलाग कहते हैं, इसी के ज़रिए हमारा कोई भी नावल हो, कहानी हो, अफसाना हो या ड्रामा हो, इसी के जब तक कि मुकालमा अच्छा नहीं है, डायलाग अच्छा नहीं है, किस तरह मौज़ू की अक्कासी कर रहे हैं, किस माहौल की अक्कासी कर रहे हैं, कौन से किरदार उसमें लिए गए हैं, किरदार पढ़ा लिखा है, पढ़े लिखे से तबके से ताल्लुक़ रखता है या जो है मीडियोकर तबके से ताल्लुक़ रखता है क्या, तो ऐसा नहीं कि बहुत मामूली किरदार ले लिया उसकी ज़बान बहुत आला तबके की हो जाए, ये नहीं।
हम्म।
यह सब राइटर को सोचना पड़ता है कि दो उनके ज़बान उनके माहौल के मुताबिक, मिजाज के मुताबिक और जिस पस मंज़र से उनका ताल्लुक़ है, आप मेल मेल खानी चाहिए, बहुत ज़रूरी है।
मतलब सब चीज़ें आपस में मेल खाएँ एक दूसरे के साथ।
गैर मेयारी ना हो, मुकालमे मेयारी हो, माहौल के मुताबिक हो और मुकालमों के ज़रिए ही कहानी आगे बढ़ती है, ड्रामा आगे बढ़ता है। इसमें कभी कभी सियासी, तारीख़ी, तहज़ीबी पस मंज़र का भी लिहाज़ रखा जाता है। हमारे यहाँ बहुत सारे मुकालमे ड्रामे इसी बेसिस पर लिखे गए, अठारह सौ सत्तावन के वाक़यों को लेकर बहुत से ड्रामे लिखे गए जो है।
हम्म।
तो अच्छा एक चीज़ होती है कि डायलॉग तो होता ही होता है, लेकिन कभी कभी ड्रामे में आपने देखा कोई किरदार बहुत अलग खड़ा होकर सोचता है वो, तो उसको कहते हैं ख़ुद कलाम ख़ुद कलामी, मोनोलॉग। एक डायलॉग है, एक मोनोलॉग, यानी अपने आप से वो बात करता है, कुछ सोचता है, लोगों को देखता है, तो उसको सॉलिलोक्वी कहते हैं।
जी।
स्टेज बहुत ज़रूरी है। महल वकू यानी आपने ड्रामे के लिए स्टेज कितना दूर है, जो व्यूअर्स हैं वो कितना फासला उनके बीच में, स्टेज कितनी ऊंचाई पे है, नीचे है, ये भी देखना पड़ता है। ऐसा तो नहीं बहुत ऊंचा हो गया या बहुत नीचा हो गया, तो एक मुनासिब ऊंचाई का भी ख्याल रखना पड़ता है। फिर स्टेज को आरास्ता करना यानी उसको सजाना, ड्रामे के लिहाज से, मौज़ू के लिहाज से उसको आराइश भी करनी पड़ती है, डेकोरेशन भी करना पड़ता है। और फिर उस पर रोशनी का ख़ास इंतज़ाम हो, दाएँ से है, बाएँ से, ऊपर से है, ताकि जो भी व्यूअर्स हों उनको सही लगे जो है।
बिल्कुल। यानी सबसे ज़रूरी बात यही है कि ड्रामा पेश कैसे किया जा रहा है लोगों के सामने।
<clears throat> स्टेज कैसे किया जा रहा है, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब आप आइए असल ड्रामा जो आज हमारा खुदा हाफिज़ है, ये बहुत ही दिलचस्प ड्रामा है। इसमें एक मीर साहब हैं जो नवाब हैं, और जो उस इसमें जगह का नाम तो नहीं आया है, लेकिन उसको पढ़ने से अंदाज़ा होता है कि ये लखनवी तहज़ीब से ताल्लुक़ रखता है, लखनऊ के बाद। मीर साहब को एक मुकदमे के सिलसिले में अपने वतन से चालीस कोस दूर जाना है और चालीस कोस दूर दूर जाने के लिए उनको एक रात क़याम करना है, दूसरे दिन उनका मुकदमा है और उसी दिन उनको शाम को वापसी है। लेकिन एक दिन की तैयारी के मुकदमे के लड़ने के लिए देखने उनका जो सफ़र है उसमें बहुत तामझाम करना पड़ता है। यानी तामझाम ऐसा है कि वो तकरीबन जो है ये भी चीज़ हो जाए, वो भी चीज़ हो जाए, ये भी हो जाए, वो भी हो जाए। तो चूँकि मीर साहब कभी घर से तो बाहर नहीं निकले, अब जो मुकदमे के सिलसिले में जाना तो जायदाद भी बचानी है, उसकी भी फ़िक्र है कैसे किया जाए, जाना भी ज़रूरी समझते हैं।
हुँ।
तो अपने वो कहीं बैठे हुए हैं, दोस्तों से मशवरा हो रहा है, जो प्लाट होता है इसका जो है उस हिसाब से, तो उनके एक दोस्त हैं मिर्ज़ा साहब, उनसे मशवरा करते हैं तो उनको भी तैयार कर लेते हैं किसी न किसी तरह।
हुँ।
इसी तरह उनके एक और दोस्त मिलने आ जाते हैं शेख साहब जो हैं, तो शेख साहब भी जाने को तैयार नहीं होते, लेकिन जब वो ज़िद करते हैं मीर साहब नवाब साहब तो वो भी तैयार हो जाते हैं। गोया तीन लोग अब एक सफ़र के पे जाने को तैयार हो गए। अच्छा, रेल का सफ़र कभी किया नहीं तो उनके लिए बड़ा अजीब से भाई कैसे क्या होगा। अब चालीस कोस का सफ़र उसके लिए ऐसी तैयारी कर रही की गई है कि क्या कहने। उनका मुलाजिम है कि तीन तो ये दोस्त हो गए, उनका मुलाजिम जो है दौलत नाम है, मुलाजमा का नाम रौनक है, और उनकी छः बेगमात हैं। बेगमात का मतलब यह है जो एक तो उनकी असल बेगम है और फिर उसमें सरदार दुल्हन है, कौन कौन है, क्या क्या नाम है, बहुत अजीब से है सब। तो उसमें कहीं ना कहीं वो नाम आपके पास आएंगे जो है <clears throat> दिखलाते हैं अभी। तो कहने का मतलब कि जब तैयारी शुरू होती है तो उसमें बहुत सारा साज सामान लेके चलते हैं, और साज सामान जो इतना है कि जब वो आप ये देखिए कि उसमें तकिया भी रखा है, गाँव तकिया भी रखा है, तोशक भी रखा है, चादर भी है, शाल भी है, लिहाफ है, मच्छरदानी भी है, मच्छरदानी के बाद भी है, कालीन भी है, गाँव तकिया, और कम कपड़ों के दो दो बक्स हैं, लोटे, तश्त, उपटनदानी, साबुनदानी, मंजनदानी, तौलिए, चाय की पतीली, गिलास, थाली और वगैरह वगैरह इस और अंगीठी, कोयलों का थैला, चाय के सब बर्तन वगैरह, इमाम ज़ामिन वगैरह सारी चीज़ें ये वो लेते हैं। तो यहाँ पर जब जाते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि इतनी चीज़ें लेके चलना। इसी दरमियान जब तैयारी हो जाती है, सब हो जाती है, तो नवाब साहब को वो अंदर बुलाते हैं, आ जाते हैं। तो इमाम ज़ामिन तो इमाम ज़ामिन उनके बाजू में बांधा जाता है। इमाम ज़ामिन का मतलब ये होता है कि आप सफ़र पे आप निकल रहे हैं, आपकी सलामती के लिए इमाम ज़ामिन आपके बाजू बांधा जाता है। इमाम ज़ामिन कहते हैं कुछ सिक्कों को कपड़े में लपेट कर बाजू में बाँध दिया जाता है। जब सफ़र पूरा हो जाता है तो उसको वहाँ पर खोल कर वो पैसा किसी गरीब को, मोहताज को या ज़रूरतमंद को दे दीजिए ताकि आपका सफ़र सही सलामत से पूरा हो गया है। तो कहने का मतलब है कि इसी दौरान जो उसके मुलाजिम को जब बाहर आते दो बग्घी लग जाती है, जब सामान हो जाता है नवाब साहब बाहर से अंदर अंदर से बाहर भी आ जाते हैं, जैसे ही बैठने को तैयार होते हैं तो मुलाजिम को छींक आ जाती है। अब ये एक बदशगुनी पैदा हो गई, छींक आना वो समझते हैं कि अच्छी बात नहीं, फिर जाके बैठते हैं, फिर वहाँ पान खाते हैं, थोड़ी देर आराम करते हैं, फिर निकलने की तैयारी करते हैं और जैसे ही फिर सारे लोग आके बैठना शुरू करते हैं तो बिल्ली रास्ता काट जाती है, दूसरी बदशगुनी पैदा हो गई, अब क्या करें। तो एक कहीं ना कहीं ये बदशगुनी हमारा मिजाज ऐसा बन गया है कि हम उसको मान लेते हैं, ये तवाहुमात में हम घिरे हुए हैं, इनको हमने सही मान लिया और अपनी ज़िंदगी से जोड़ लिया और ये सोच लिया कि ये चीज़ें हमको नुकसान पहुँचाती हैं।
हम्म।
अब बहरहाल जब ये जब बिल्ली रास्ता काट जाती है तो नवाब साहब और उनकी बेगम उनको मना कर देती है नवाब साहब को, नवाब साहब भी मान जाते हैं, सारे लोग प्रोग्राम मुलतवी कर देते हैं, मुलतवी क्या रद्द कर देते हैं, कैंसिल कर देते हैं जाने का प्रोग्राम।
अच्छा, कैंसिल हो गया अब।
हाँ तो इस वजह से तो वहाँ पर एक साथ कहते हैं फिर जो है जब सामान वामान उतरवाने लगते हैं तो दो बग्घी थी, एक पे सामान था, एक पे तीनों दोस्त हैं, मीर साहब, मिर्ज़ा साहब और शेख साहब।
हम्म। हम्म।
जब सामान उतारने लगा तो उसमें एक बग्घी का घोड़ा बिगड़ जाता है, बिदक जाता है। अब वो इधर उधर घूम रहा है सामान से इधर उधर। अच्छा इतना ही नहीं, नवाब साहब उसमें काबुक भी रखा जिसमें बकेर थी उनकी, पिंजड़ा भी रखा तोते का वो भी, और एक और चीज़ उसको रख, पानदान भी है, नाश्तेदान भी है, सुराही भी वगैरह वगैरह। एक दिन के सफ़र में इतनी सारी चीज़ें लेके वो चल रहे हैं तो अंदाज़ा नहीं होता कि क्या करेंगे वो। लेकिन जब देखा कि फिर वो उनका अंदर गए, अब अंदर गए जब देखा कि वो है सारी चीज़ें, तो उन्होंने उसको जो है कि सामान उतरवाने का तो घोड़ा बिदक गया। अब घोड़ा तो बिदक गया तो सामान भी उनका तितर बितर हो गया, सुराही टूट गई, क्या हो गया, यानी कहीं ना कहीं अब बदशगुनी आखिर तक ज़ाहिर हो के रही जो है ये। तो अब ऐसे मौके पर वो कहते हैं कि भाई जब उनके दोस्त का प्रोग्राम रद्द कर दिया गया, कैंसिल हो गया, तो मिर्ज़ा साहब अपने दोस्तों को यानी मिर्ज़ा अमीर साहब अपने दोस्तों यानी मिर्ज़ा साहब को, शेख साहब को खुदा हाफिज़ कह रहे हैं और ये लोग भी उनको खुदा हाफिज़ कह रहे हैं। एक तो खुदा हाफिज़ का मतलब ये हुआ कि हम ये लोग एक दूसरे से जुदा हो रहे हैं, अब खुदा हाफिज़।
जी।
लेकिन यहाँ पे खुदा हाफिज़ का जो असल मकसद है वो जो प्लान कैंसिल हो गया उस प्रोग्राम को खुदा हाफिज़ का भी अब इस प्रोग्राम को ही खुदा हाफिज़ कैंसिल कर दीजिए अपने जो है।
जो उनका प्लान कैंसिल हुआ है। <laughs> जी।
तो इस तरह आप देखिए कि इसमें तो बहुत हमने मुख्तसर तौर पे आपको बताया, लेकिन बड़ा दिलचस्प है।
अगर आपके जहन में कुछ सवाल हो तो एक आध देखिए।
सर जब हम अदब की बात करते हैं उसके लिहाज से इस सबक को पढ़ते हैं तो कैसे लैंग्वेज पर कैसे बातचीत की गई है, उसे कैसे समझाने की कोशिश की गई है?
बहुत बहुत अच्छा सवाल है आपने किया है। ज़ाहिर सी बात है कि ये तो हम drama देखते रहते, पढ़ते रहते, लेकिन हम एक अदब के तालिब इल्म हैं, अभी सीखने के मरहले में हैं और कहीं न कहीं हमारे किताबों में जो भी असबाक शामिल किए गए हैं, हर एक चीज़ में कोई ना कोई ऐसा पहलू ज़रूर होता है जिससे हमें कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिलता है।
हुँ।
तो इस drama के हवाले से हम देखें तो इसमें एक तो तहज़ीब के बिगड़ी हुई सूरत को पेश किया है, ज़वाल आमादा तहज़ीब है, लेकिन अब भी हम उस तहज़ीब को पाले हुए हैं।
बिल्कुल। हुँ।
दूसरी चीज़ यह है कि हम तवाहुमात में गिरे घिर गए हैं, यानी छींक आ जाए तो काम बंद कर दें, बिल्ली रास्ता कट जाए तो मैं काट के तो जाए नहीं, या कोई और बात हो गई तो रास्ता, तो ऐसी चीज़ों से हमें बचना चाहिए।
हुँ।
आज के टेक्नोलॉजी के ज़माने में जहाँ ज़माना तरक्की कर रहा है और हम अगर इन चीज़ों में फंसे रहे तो आगे नहीं बढ़ सकते। और कहीं ना कहीं नवाबी ज़िंदगी जो इंसान को काहली पर आमादा करती है, काम करने से रोकती है, अमल से और हरकत से रोकती है।
हुँ।
जहाँ अमल और हरकत नहीं होगा वहाँ तहज़ीब आगे नहीं बढ़ेगी, वहाँ तरक्की नहीं हो पाएगी। तो कहीं ना कहीं हमें आगे बढ़ने का जज्बा मिल रहा है, हौसला अफजाई की जा रही है कि हमें इन सब चीज़ों पे गौर नहीं करना है। दूसरी चीज़ ये है, तीसरी कि इसमें बहुत सारे मुहावरे हैं, कहावतें हैं, उन पे हम गौर करें, हम किस तरह की ज़बान को खूबसूरत बनाकर पेश कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे इसमें जुमले आए हैं, जैसे मुहावरे कलेजा हाथों उछलना आया है, हो हवा से बातें करना, उल्टे पैरों वापस आना, दिल बहलना, हौल होना, मामला खटाई में पड़ना, अक्ल हैरान होना वगैरह, हाथ पांव फूल जाना, ऐसे बहुत सारे अल्फाज मुहावरे हैं जो इसमें इस्तेमाल किए गए हैं।
हुँ।
इन मुहावरों की हम एक फ़हरिस्त बना सकते हैं, उनको अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सकते हैं, उनके जुमले बना सकते हैं।
बिल्कुल।
और कुछ ना कुछ इसमें अगर आपके पास थोड़ा वक्त हो तो इसमें एक आध दो जुमले कुछ पढ़ के।
माफ़ कीजिएगा सर अ, समय बहुत कम है हमारे पास, समय अब इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हम सत्र को आगे बढ़ाएँ।
अच्छा नहीं,
अ, बहरहाल आपका बहुत-बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। और मुझे
आपका भी शुक्रिया बच्चों, आपका भी शुक्रिया बहुत।
मुझे पूरी उम्मीद है कि आज का जो drama हमने पढ़ा खुदा हाफिज़, जिसका उन्वान था, ये आप सभी के लिए बहुत इंटरेस्टिंग रहा होगा, बहुत दिलचस्प रहा होगा। आप भी सब इसको विस्तार से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और जो भी आपके सवाल हैं आप हमारे साथ हमेशा ही साझा कर सकते हैं। हमारे कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी आपकी स्क्रीन पर हम लगातार अपने तमाम सत्रों में फ्लैश करते रहते हैं। एक बार पुनः आप सभी का शुक्रिया अदा करते हैं हमारे साथ जुड़ने के लिए। और दर्शकों, एक विशेष जानकारी, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शैक्षणिक सत्र 2023 से 2024 के लिए NCERT की विभिन्न पाठ्यपुस्तकें पूरे देश में उपलब्ध हैं। आप इन्हें खरीद सकते हैं NCERT के अलग-अलग सेल्स काउंटर से। अधिक विस्तार से जानकारी प्राप्त करने के लिए NCERT की आधिकारिक वेबसाइट को आप ज़रूर स्क्रॉल कीजिए और विस्तार से ये जानकारी आपकी स्क्रीन पे टिकर की फॉर्म में फ्लैश हो रही है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। कहीं मत जाइएगा, कुछ ही समय में हम फिर से हाजिर होंगे और हम कहना चाहेंगे खुदा हाफिज़। अपना ध्यान रखिए।
खुदा हाफ़िज़।